Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो अभी फ्रेंड्स सुबह का टाइम है, मॉर्निंग का, और यहाँ पर बन रही है सुबह की चाय। तो बस मैं यहाँ पर चाय बना रही हूँ। और सुबह कल मैंने जो आ, नमक पारे और जो वो बनाए हैं ना, उनके नाम तो नहीं पता, मतलब कुछ कुछ चीज़ें जो स्नैक, तो वो नाश्ते में हम लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं मसाला वाली चाय है ना वो बना रही हूँ। सुबह वाली चाय जो है ना वो बस हस्बैंड भी होते हैं, इसीलिए मैं शक्कर और शक्कर वाली चाय है ना बना लेती हूँ। तो अभी बस हम लोग है ना सो ये सुबह की चाय जो है ना बन रही है। और मैंने थोड़ा सा और अदरक, मतलब थोड़ा सा अदरक भी डाल दिया है, और जो मसाला मैंने बनाया था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो इसको मैं अच्छे से पकाऊंगी और चाय मेरी कम से कम तीन से चार मिनट तक अच्छे से पकेगी, तब जाके अच्छी कड़क वाली जो चाय है ना बनके तैयार होगी। तो कल जितनी चीज़ें बनाई थी वो मैंने बाहर ही रख दी थी, क्योंकि आ, मतलब उतनी टाइम मैंने बनाई थी ना रात में, तो मैंने सोचा थोड़ा अच्छे ठंडे हो जाएंगे। तो अभी मैंने सोचा चलो डब्बे में रख देती हूँ उनको भर के।
तो
काफ़ी सारे थे, एक दिन में तो इतने सारे कोई नहीं खाएगा, थोड़े थोड़े करके एक दो दिन में जो है ना वो खा लेंगे। तो यहाँ पर बस मैं ये अलग अलग करके ऐसे रख दे रही हूँ ताकि हर चीज़ जो है ना मिल जाए। एक एक दो दो निकाल लेंगे। और साइज़ में काफ़ी बड़े थे, आप लोगों को शायद कैमरे में छोटे दिख रहे होंगे, पर ये काफ़ी बड़े बड़े थे। तो इनमें से अभी मैं कुछ अपने लिए निकाल लूँगी, क्योंकि अभी सिर्फ क्योंकि चाय के साथ मैं ही थोड़ा बहुत कुछ खाऊंगी, और अभी सुबह से ये लोग नहीं खाएंगे मेरे हस्बैंड, तो मैं अपने लिए ले लूँगी। और यहाँ पर बस मैंने ये डब्बे में जो है ना भर के रख दिए हैं, और अभी और भी जो चीज़ बनाऊंगी ना तो इसी में रख लूँगी। तो थोड़े थोड़े करके कुछ न कुछ चीज़ें बनाऊंगी। अभी ये नमक वाले बन गए, मीठे वाला कुछ आइटम बनाती हूँ मैं। तो यहाँ पर मेरी चाय ना बन गई है, अब मैं चाय निकाल लेती हूँ। तो ये रहा मेरा सुबह का नाश्ता, हल्का फुल्का सा चाय और दो तीन ही मैंने लिए हैं स्नैक, तीन तरह के मैंने इसमें रख लिए हैं। तो मैं अपनी चाय एंजॉय करूँगी।
तो अभी जो समय है ना, रात का टाइम हो गया है और अब मैं किचन में आ गई हूँ और अब बस आ, कुछ कुछ चीज़ें मैं लेकर नहीं आई थी तो वो चीज़ें मैं लेकर आई हूँ। तो वही मैं अभी देखिए निकाल रही हूँ। जितनी भी चीज़ें लाई हूँ, जो जो मुझे बनाना है। मीठी वाली जो चीज़ें हैं ना, वो नहीं बनी थी, गुड़ वाली चीज़ें। तो उन्हीं के लिए एक दो आइटम मुझे चाहिए थे, जिसके लिए मैं मूंगफली लाई हूँ और मखाने और थोड़ी सी तिल लेकर आई हूँ। और ज़्यादा नहीं लाई हूँ, थोड़ी सी ही तिल ही है ना लेकर आई हूँ और मुरमुरे का पैकेट लाई हूँ। तो बस अभी मैं थोड़ा सा कुछ बना लेती हूँ और आज आप लोगों के साथ रेसिपी भी मैं शेयर करूँगी। Perfect एकदम बहुत ही अच्छी सी जो तिल पट्टी और गुड़ पट्टी बनती है ना, मूंगफली की पट्टी, जिसको हम लैया भी बोलते हैं। हमारे यहाँ लैया ज़्यादातर बोला जाता है और आप लोगों के यहाँ क्या बोलते हैं बताइएगा। तो सब जगह कुछ न कुछ अलग अलग नाम से जानते हैं इन चीज़ों को। तो मूंगफली और तिल की लैया मैं बनाऊंगी, लड्डू वड्डू तो नहीं बनाऊंगी, बस यही छोटी मोटी चीज़ें मैं बना रही हूँ। तो मैं ये ढाई सौ ग्राम मूंगफली है और ये मखाने हैं थोड़े से। तो सबसे पहले मैं मूंगफली को भुनने के लिए रख दूँगी। धीमी आंच पर मूंगफली जो है ना वो भुन जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारी मूंगफली जो है ना वो डाल दूँगी और मैंने देखी नहीं थी तो एक दो मुझे मतलब ऐसे नज़र आई ना ख़राब सी, तो वो मैंने उनको हटा दिया है। और बस इस तरीके से मैं इसमें धीमी आंच करके भून लूँगी। तो मूंगफली को हमें तब तक भूनना है जब तक वो एकदम चट चट की आवाज़ नहीं आने लगती ना तब तक। और ज़्यादा हमें जलाना नहीं है, नहीं तो फिर वो कड़वी कड़वी सी लगने लगती है। तो इतनी हमें इसको अच्छे से सेकना है ताकि इसका जो छिलका है ना वो खुद ब खुद उतर जाए। तो मतलब फटने लगती है ना तो फिर वो छिलका जो है ना निकल जाता है। तो इतनी देर तक ही बस भूनना है। तो यहाँ पे देखिए मूंगफली जो भुन गई है बहुत धीमी आंच पे मैंने कम से कम दस दस से बारह मिनट तक इसको भूना है। और देखिए कितनी अच्छे से जब मैंने इसको एक दबा कर देखा था ना, छिलका आराम से निकल रहा था। तो अब मैं इसको कपड़े में इस तरीके से लप, मतलब वो, वो करके लपेट के और ये छिलकों को उतार लूँगी मैश करके इस तरीके से। इससे है ना छिलके भी बहुत अच्छे से निकल जाते हैं और जो मूंगफली के दाने हैं ना वो दो टुकड़ों में हो जाते हैं। तो हमें दो टुकड़ों में जैसे मूंगफली के टुकड़े करके चाहिए तो उस तरीके से हमें मूंगफली जो है ना वो मिल जाएगी। और बस इसको मैं अभी सारा साफ़ करके और छान लूँगी। तो ये देखिए मूंगफली कितनी अच्छी भुनी है, ना ज़्यादा जली हुई है और ना ज़्यादा भुनी है, वो वैसी हुई है टूटी। तो कुछ कुछ दाने बड़े थे तो मतलब सेंगे ही थे तो फिर मैंने उनको दो कर दिए थे। तो यहाँ पर गुड़ मैं निकाल ली हूँ और गुड़ को थोड़ा बारीक बारीक कर लूँगी ताकि ये जल्दी से जो है ना अच्छे से पक जाए, क्योंकि फिर ऐसे ही डाल देंगे ना तो वो टाइम लगेगा। तो यहाँ पर मैंने देखिए इसमें गुड़ डाल दिया है और इसमें एक दो चम्मच मैं पानी डालूँगी, दो चम्मच के करीब, ताकि गुड़ जो है ना वो चिपके ना। तो बस मैं पानी डाल के और इसको पकने दूँगी अच्छे से। गुड़ को थोड़ा बहुत इस तरीके से चलाते हुए हमें इसको पकाना है ताकि चिपके ना। और बस अभी जैसे ही झाग टाइप का उठने लगता है ना गुड़ में तो समझ लीजिए गुड़ है ना अच्छे से पक जाता है। और गुड़ की पट्टी है ना मतलब बना रही हूँ तो इसको चेक करने के लिए ना थोड़ा सा मैं मतलब पानी में ऐसे डाल करके मैंने चेक किया तो जब वो जम के टूट जाता है ना गुड़ तो समझ लीजिए अच्छे से पक गया है। इसमें मैंने एक चम्मच इसमें देखिए घी डाला है ताकि अच्छी सी शाइनिंग आ जाए। तो घी या तेल जो भी आप डालें, डाल सकते हो। मैंने घी डाला है। तो देखिए एक बार मैंने चेक किया था तो तब नहीं पका था, अब मैंने दूसरी बार चेक किया तो ये बहुत अच्छे से टूट रहा था। और फटाफट से बस अब मैं इसमें ये मूंगफली ना डाल दूँगी। और इतनी जल्दी जल्दी वाला ये प्रोसेस होता है नेक्स्ट टाइम, क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी से मूंगफली जो है ना हाँ वो आ, वो हो जाती है, मतलब ये गुड़ जो है ना जमने लगता है। थोड़ी सी मूंगफली मैंने निकाल ली, थोड़ी सी ही, ज़्यादा नहीं, आ, दो तीन चम्मच, क्योंकि मैं जब तिल वाली बनाऊंगी ना तो उसमें डालूँगी। तो यहाँ देखिए अब इसमें एक तो मैंने छोटा वाला जो पैन है ना वो ले लिया था, तो इसमें अच्छे से मिक्स नहीं हो पा रही थी, पर मैंने सोचा थोड़ी सी ही बना रही तो इसी को रख लेती हूँ। ये थोड़ा सा मोटा तले का भी है, क्योंकि लैया बनाना होता है ना तो थोड़े से मोटे बर्तन आ, की ज़रूरत पड़ती है, तो मेरे पास यही था, आ, दो तीन लेयर वाला ये जो है ना नॉन स्टिक पैन ये था। तो देखिए इस तरीके से मैंने अच्छे से एक सौ मिक्स अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं जल्दी से थाली में फैला दूँगी। थाली में मैंने पहले से ही घी लगाकर तैयार करके रखा था ताकि ज़्यादा टाइम ना हो। और बस यहाँ पर देखिए कितनी जल्दी जल्दी से ये चिपकने लगा था। अब मैं कटोरी से इसको अच्छे से फैला दूँगी थोड़ा सा घी लगा के, ताकि अच्छे से सेट हो जाए। और बहुत जल्दी से ये ना सेट हो गई थी, ज़्यादा टाइम नहीं लगा था।
और इसको इस तरीके से मैंने अच्छे से फैला दिया है। गोल गोल नहीं हो पाया लेकिन <laughs> कोई नहीं, बस ये है कि अच्छे से एक बराबर जो है ना मैंने फैला दिया था। कटोरी में भी बहुत ज़्यादा चिपक रहा था, पर ये फैल गया था। उसके बाद अब मैं इसमें ना कट के निशान लगा दूँगी ताकि जब ये सेट हो ना अच्छे से तो निकालते समय हम इसके टुकड़े कर सकते हैं। फिर छोटे छोटे टुकड़े जैसे हमें जिस आकार में काटना हो वैसे हम अभी कट लगा देंगे, अभी गरम गरम में ही। तो यह है ना, फिर बाद में नहीं कर पाते हैं ये कट करने वाला काम तो इसको अभी ही करना पड़ेगा। फिर उसके बाद मैं इसको छोड़ दूँगी अच्छे से सेट होने। तो अभी देखिए मैं कट के निशान लगा दे रही, मैं चौकोर वाले लगा दे रही हूँ, पीस वाले। तो इनको मैं करके और रख दूँगी। इसी पैन में मैंने दोबारा से वैसे ही गुड़ को इसमें डाल दिया है और डालने के बाद दो चम्मच पानी डाला था ताकि अच्छे से ये पक जाए। और उसके बाद देखिए बहुत अच्छे से ये पक गया है। तो मैंने इसमें एक चम्मच घी डाला है। अब मैं दूसरी वाली जो हाँ तिल की पट्टी है ना वो बना रही हूँ। तो उतना ही मैंने गुड़ लिया है और उतनी ही मैंने इसमें तिल ली है। ऐसे ही मैंने उसमें मूंगफली वाली में किया था तो उसको मैंने सेट होने रख दिया है और इसके बाद इसको भी मैं ऐसे ही करके बनाऊँगी। तो सेम प्रोसेस है, बस अलग अलग तरीके का मैं बना रही हूँ। गुड़ की मूंगफली की अलग बना रही हूँ और तिल की अलग, सॉरी गलती <laughs> मतलब मैं पहले ये वाले बना रही थी और मैं बोल के आ रही हूँ, इसके बाद मैं बनाऊँगी तिल के। तो ये मखाने के मैं बना रही हूँ, इसमें ना थोड़ा गुड़ ज़्यादा हो गया था तो कोई नहीं, मैंने थोड़ी सी और इसमें तिल है ना ऊपर से डाल दी थी। तो ये अभी आप देखिएगा खूब अच्छे लड्डू की तरह है ना बन के तैयार होंगे। तो इनको भी मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है और थोड़ा सा और ऊपर से इस तरीके से तिल जो है ना इस तरीके से डाल दूँगी ताकि ऊपर से अच्छे से चिपक जाए। इसको देखिए मैंने थाली में निकाल लिया है और इसको फैलाना नहीं है उस तरीके से जैसे मैंने गुड़ की पट्टी बनाई है वैसे नहीं फैलाना है। बस इसको अब भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और बहुत जल्दी ठंडा होने लगता है। और जब जैसे ही ये ठंडा होगा ना तो ये खुद ब खुद है ना जैसे ही आप हाथ से तोड़ोगे तो ये अलग होने लगेंगे। तो ऐसे ही मुझे करना है इसको अलग अलग करके एक एक लड्डू जैसे जो है ना निकल के तैयार हो।
तो बस मतलब इंतज़ार नहीं करना है कि ये ठंडा हो जाए, इसको थोड़ा गीले में ही करेंगे, क्योंकि जब ये थोड़ा पूरे से ठंडा हो जाएगा और हम इसको फिर तोड़ेंगे ना तो ये टूटेंगे नहीं, फिर ये ज़्यादा वैसे करके टूटेंगे। जैसे कि देखिए कुछ कुछ हो गए हैं मेरे, तो ये बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए लड्डू जैसे बन के तैयार हो गए हैं काफ़ी सारे मीठे मीठे वाले मखाने। और एक्स्ट्रा जो गुड़ हो गया था तो वो फिर मैंने देखिए इस तरीके से ये आ, मतलब लैया जैसी ही बन गई थी, तो वो भी इसी में मैंने रख ली है। तो देखिए मैं तोड़ कर आप लोगों को दिखा रही हूँ, काफ़ी अच्छा ये कुरकुरे बने हैं और ऐसे एकदम चिपकने वाले नहीं बने। उसके बाद देखिए मैंने बनाई थी ये थोड़ी सी तिल वाली, तो ये मैंने सूट नहीं कर पाई, इतनी जल्दी जल्दी इसमें गुड़ वो हो रहा था ना, तो फिर मैंने ये थोड़ा सा तिल डाल के बना दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है इसी के साथ एंड करती हूँ। आई होप कि आप सभी को अच्छी लगी होगी और तीनों रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए friends, thank you, bye bye.